गुड मॉर्निंग बच्चों, आपके पास ये क्वेश्चन है, किसी दुकान पर एक जोड़ी रोलर स्केट्स का मूल्य रुपये चार सौ पचास था, वसूले गए बिक्री की दर पाँच प्रतिशत थी, बिल की देय राशि ज्ञात कीजिए। तो जो बिक्री कर होता है या आपका वैट होता है, ठीक है, ये क्या होता है आपके पास, जो आप क्या कहते हैं उसका मूल्य होता है, किसी भी वस्तु का जो मूल्य है उसमें क्या होता है, जुड़ता है, वैट भी जुड़ता है और बिक्री कर भी जुड़ता है। तो यहाँ पे आपके पास अगर वैट का क्वेश्चन आता है तो उसे भी इसी तरह से ही करना है। तो आपके पास क्वेश्चन इसका हल आ जाएगा, एक जोड़ी रोलर स्केट्स का मूल्य कितना दे रखा है आपके पास, ये चार सौ पचास रुपये, कितना दे रखा है, चार सौ पचास रुपये। बिक्री कर की दर दे रखी है, बिक्री कर दे रखा है आपके पास, बिक्री कर दे रखा है आपके पास पाँच प्रतिशत दे रखा है, ठीक है ना। तो पाँच प्रतिशत किसका है, चार सौ पचास रुपये का पाँच प्रतिशत है, जो मूल्य होता है उसका प्रतिशत, ठीक है। इस तरह से अगर वैट भी दे रखा है तो वैट भी इसी तरह से कैलकुलेट करना है। तो बिक्री कर की राशि निकालेंगे हम, बिक्री कर की राशि क्या हो गया आपके पास, चार सौ पचास का पाँच परसेंट कैलकुलेट कर लेंगे हम। तो चार सौ पचास गुना पाँच बटा सौ, ठीक है, जीरो से जीरो कैंसिल होगी, पाँच दूनी दस, तो कितना आ गया पैंतालीस बटा दो रुपये। तो क्या हमने इसको दो दूनी चार, दो दूनी चार, तो बाईस दशमलव पाँच जीरो रुपये आ गया, ठीक है। तो बिक्री कर की राशि। तो अब जो क्या कहते हैं, बिल की देय राशि, देय राशि या हमको जितना पैसा पेमेंट करना है, तो क्या करेंगे हम, चार सौ पचास रुपये प्लस इसको क्या करेंगे हम देंगे, ठीक है। तो क्या कहते हैं बिल, बिल पर अब इसने यही कहा है तो हम ये लिखेंगे बिल की देय राशि या भुगतान राशि भी बोल सकते हैं आप इससे, ठीक है। चार सौ पचास रुपये देगा और जो बिक्री कर की राशि है वो भी उसको देनी पड़ेगी। तो ये आ जाएगा आपके पास इतने रुपये आ गया, ठीक है। इसको जोड़ लीजिए, कितना आ जाएगा दशमलव पचास, और यहाँ से दो, पाँच और दो सात, तो उसको कितना देना का चार सौ बहत्तर दशमलव पाँच जीरो रुपये देना पड़ेगा, ठीक है। बिक्री कर आए या वैट का क्वेश्चन आए तो आपने इसी तरह से करना है। तो दोनों क्या होते हैं आपके पास, जो मूल्य होता है उसमें क्या हो जाता है, जुड़ता है, ठीक है। तो ये आपका क्या कहते हैं अंकित मूल्य इतना है, बिक्री कर की राशि है, वैट की राशि आप इस तरह से कैलकुलेट करोगे, भाई इसी का तो पाँच परसेंट होगा, तो उसको आपने कैलकुलेट किया, जितना भी दे रखा उतना कैलकुलेट कर लेंगे। तो भुगतान की राशि या किसी के द्वारा दी गई राशि कैसे हो जाएगी, जो अंकित मूल्य है प्लस बिक्री कर की राशि या वैट की राशि, दोनों को क्या कर देंगे हम, ऐड कर देंगे। अब आपके पास ये एक्सरसाइज आठ पॉइंट दो का आपका आठवां क्वेश्चन है, इसी तरह से करना है इसको। एक टेलीविज़न का मूल्य दे रखा है आपके पास, इस पर बारह परसेंट की दर से बिक्री कर वसूला जाता है। यदि विनोद द्वारा ये टेलीविज़न खरीदा जाता है तो उसके द्वारा भुगतान की गई राशि ज्ञात कीजिए। इसी तरह से करना है। टेलीविज़न का मूल्य दे रखा है, बिक्री कर, बिक्री कर कितना दे रखा है, बारह परसेंट दे रखा है, तो बिक्री कर की राशि निकालेंगे तो तेरह हज़ार का बारह परसेंट कैलकुलेट कर लेंगे हम, ठीक है। तो टेलीविज़न खरीदने पर विनोद द्वारा भुगतान की गई राशि बराबर आपके पास क्या चाहिए, तेरह हज़ार प्लस जो बिक्री कर की राशि आएगी उसको दोनों को क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे। Thank you.